Hello friends, welcome here. कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing well. मैं फिर से आ गई आपके लिए एक न्यू रीडिंग लेकर एंड आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कैंसर राशि वालों के लिए जुलाई 2020 में उनकी लव लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं, जुलाई 2020 में उनका मंथ कैसे रहने वाला है एंड <clears throat> उनके और उनके पार्टनर, उनको उनके पार्टनर किस तरह से डील करने वाले हैं। तो देखते हैं उनके कार्ड्स कौन से आए हैं। फर्स्ट कार्ड आया है क्वीन ऑफ कप्स। हो सकता है आप लोग वाटर साइन से डील कर रहे हो, ठीक है, अपने ही साइन से डील कर रहे हो। And ten of rods, eight of rods, fire sign से हो सकता है आप लोग डील कर रहे हो। And earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Pisces, Scorpio and Aries, Leo, Sagittarius, ये आपके पार्टनर हो सकते हैं। कोई भी पर्सन जिसका sun moon rising sign Cancer हो या फिर वो किसी भी तरह से अपने आप को कैंसर राशि का समझता हो, वो ये वीडियो देख सकता है। आपके पार्टनर कैंसर राशि के हैं तो आप उनके लिए भी ये वीडियो देख सकते हैं। बात की जाए कि जुलाई का मंथ आपके लिए कैसे रहने वाला है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों को जुलाई मंथ में कुछ न्यू अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है उनकी लव लाइफ में, ठीक है। कोई नया प्रपोजल, कोई कोई नई अपलिफ्टमेंट, ग्रोथ, छोटा सा ट्रैवल, डेट। एंड वहीं कुछ लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोग थोड़ा सा थका हुआ महसूस कर सकते हैं, रिश्तों को बोझल समझ सकते हैं। ऐसा उन्हें लग सकता है कि रिश्ते बोरिंग हो गए हैं, कुछ कुछ न्यू चेंजेस नहीं आ रहे हैं, रिश्तों का सारा भार उन पर ही है, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उन पर ही है। कुछ लोग ऐसा भी फील कर सकते हैं। वहीं कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि उनके लव लाइफ में न्यू शुरुआत आने वाली है, न्यू चेंजेस आने वाले हैं, सॉलिड कमिटमेंट आने वाली है, स्टेबिलिटी आने वाली है, वेल ग्रोथ आने वाली है। आ, हो सकता है कि आप लोग ट्रैवल भी करें अपने पार्टनर के साथ, अपने relationship में पैशन लाने के लिए। एंड आपके जो पार्टनर हैं वो काफ़ी लविंग, केयरिंग और रोमांटिक हैं। एंड अभी तक उन्होंने कमिटमेंट नहीं दी तो हो सकता है कि in the month of July 2020 वो आपको कमिटमेंट दें, एक सॉलिड कमिटमेंट के साथ इस relationship को आगे बढ़ाएं। एंड अभी तक आप कमिटमेंट का वेट कर रहे हैं या फिर आप अकेले इस काम को करते करते relationship का बोझ ढोते ढोते या फिर relationship पे वर्क करते करते थक गए हैं और आपको लग रहा है कि ये रिश्ता आपके लिए एक बोझ बन गया है, तो जुलाई मंथ में लग रहा है कि आपके पार्टनर आपको सपोर्ट करेंगे, इस relationship के लिए आपके साथ थोड़े एफर्ट लगाएंगे, कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे, जिससे आप थोड़ा रिलैक्स फील करेंगे। लव लाइफ में थोड़े से चेंजेस होते हुए नज़र आ रहे हैं, थोड़ी सी अपलिफ्टमेंट दिखाई दे रही है, और थोड़ी सी ग्रोथ दिखाई दे रही है, थोड़ी सी थोड़ा सा बैलेंस होता हुआ दिखाई दे रहा है। ओवरऑल uh, देखा जाए तो जुलाई 2020 आपके लिए काफ़ी अच्छा मंथ रहेगा, ठीक है। फर्स्ट वीक में आप काफ़ी रिलैक्स फील करेंगे, सेकंड वीक में थोड़ा सा प्रेशर फील कर सकते हैं, थर्ड वीक में सडन चेंजेस आएंगे आपके पार्टनर की तरफ से, एक्सीलेंट हो सकता है आपको गिफ्ट मिले, कोई न्यू एक्साइटेड आप लोग डेट पे जाएं या फिर आप लोग आउटिंग पे जाएं, मूवी के लिए जाएं, या फिर आउट ऑफ सिटी ट्रैवल करें, कहीं ट्रैवलिंग पे जाएं, तो ऐसा मुझे लग रहा है in the month of July 2020। And देखते हैं बॉटम ऑफ डेक क्या है। Wow, six of cups. Again जिस पार्टनर के मिलने का आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे, ये आपका सोलमेट कनेक्शन हो सकता है, कोई चाइल्डहुड फ्रेंड हो सकता है, uh, वो आपसे मिलता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं तो वो कॉन्टैक्ट करेगा किसी गिफ्ट के साथ, नए प्रपोजल के साथ, सॉलिड कमिटमेंट के साथ। तो कैंसर के लिए काफ़ी वेल ग्रोथ हो रही है उनके relationship में। एंड नेक्स्ट आपका कार्ड है टेन ऑफ पेंटिकल्स, जो कि मुझे ये बताता है कि कहीं ना कहीं एक सेलिब्रेशन हो सकती है, मैरिज लाइफ के बारे में डिस्कशन हो सकता है, एंगेजमेंट के बारे में डिस्कशन हो सकता है, रिश्ते आगे बढ़ सकते हैं, आप दोनों की फैमिली आपस में मिलके बात कर सकती है। एंड पेज ऑफ पेंटिकल्स अगर कांटेक्ट में नहीं है तो आपकी तरफ कांटेक्ट आएगा एंड एक सॉलिड कमिटमेंट आएगी, राइट, बिकॉज हमारे पास एस ऑफ पेंटिकल ऑलरेडी है। एंड जजमेंट, जजमेंट अगेन मुझे ये बता रहा है कि अब आपके साथ आपको आपके कर्मा का फल मिलने वाला है। तो आगे जिन जो लोग बहुत थक गए हैं काम करते करते रिश्तों पे, अब डेस्टिनी उनके फेवर में है, अ, उनके साथ न्याय करने वाली है, उनके साथ इंसाफ करने वाली है, रिजल्ट उनके फेवर में होने वाले हैं। चाहे आप फायर साइन से डील कर रहे हैं, चाहे आप वाटर साइन से डील कर रहे हैं, दोनों की तरफ से कमिटमेंट आते हुए नज़र आ रही है, दोनों की तरफ से कांटेक्ट होता हुआ नज़र आ रहा है, दोनों की तरफ से बात आगे बढ़ती हुई नज़र आ रही है, आपका relationship एक ग्रोथ की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। ये देखिए फोर ऑफ बैंड्स, इवन अगर आप लोग फायर साइन से भी डील कर रहे हैं तो भी आपका relationship रीयूनियन की तरफ बढ़ रहा है। सो कैंसर पीपल जो भी हैं, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, I am very happy for you and भगवान जल्दी से, डिवाइन जल्दी से आपकी ये सारी विशेस पूरी करे एंड आप लोगों का रीयूनियन हो। अगर आपको लगा हो कि ये वीडियो आपसे रेजोनेट की है तो please like, share, comment on this video and if you really like, don't forget to thumbs up. Okay, for more clarity आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक कर सकते हो, ये जनरल रीडिंग है, हो सकता है कुछ चीज़ें रेजोनेट ना करें या फिर हो सकता है कुछ लोगों से बिल्कुल ही रेजोनेट ना करें। ओके, पर्सनल रीडिंग्स की डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दी है। Bye for now, have a good day.